गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, वंदे मातरम, जय हिंद। संगवारी हो, जल्दी से हमार आज के सेशन से जुड़ जावा, आज के क्लास से जुड़ जावा। छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती वर्ग दो के तैयारी हमन करवावत हन। आप मन के स्पेशल डिमांड में वर्ग दो जेमा बाल विकास और शिक्षण शास्त्र वर्ग दो के क्लास चलत है हमार रेगुलर, बिल्कुल मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक ला लेके हम आगे बढ़त हन संगवारी हो, ताकि आप मन ला बेहतर से बेहतर ज्ञान हमर वीडियो के माध्यम से मिल सके। तो बिल्कुल लेट नहीं करन, जो भी साथी नावा हा हमारे चैनल ला सब्सक्राइब करा। तो चला शुरू करथन आज के क्लास ला। तो देख सकते हैं साथियों, आज हम जो स्टडी करने वाले हैं, जिस बिंदु पर चर्चा करने वाले हैं, उसका नाम है लॉरेंस कोहलबर्ग। जी हाँ, लॉरेंस कोहलबर्ग, जिन्होंने नैतिकता का सिद्धांत दिया है और नैतिकता के सिद्धांत को ही नैतिक विकास का सिद्धांत कहा जाता है। इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। तो लॉरेंस कोहलबर्ग ने नैतिकता या नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है। कोहलबर्ग को लॉरेंस कोहलबर्ग कहा जाता है, आप इसको याद रखें साथियों। चलिए पहले देखो लॉरेंस कोहलबर्ग के बारे में हम दो लाइन देख लेते हैं। तो लॉरेंस जो कोहलबर्ग है, अमेरिका के एक मनोवैज्ञानिक थे। ये रहने वाले कहाँ के थे? तो अमेरिका के थे, मनोवैज्ञानिक थे, जिन्होंने नैतिकता का या नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, ठीक है। चलिए अब जब हम बात करते हैं साथियों नैतिकता की, जब हम बात करते हैं नैतिकता की, नैतिक विकास की, तो भाई नैतिकता अर्थात सही या गलत, यही दो चीज की बात होगी ना। नैतिक काम करबे, अनैतिक काम करबे, नैतिक काम माने सही, अनैतिक काम मतलब गलत। तो नैतिकता के मापने के दो ही पैमाने होते हैं, सत्य और असत्य, ठीक है। सभी साथी इस चीज से परिचित हो गए। तो अब जब हम बात करते हैं नैतिकता की, तो कुछ परिभाषाओं को पहले हमको समझना पड़ेगा, तब हम कहीं नैतिक विकास की ओर अग्रसर होंगे, ठीक है। तो चलिए पहले इन परिभाषाओं को हम समझें। और सबसे पहले हमारे शब्द हैं नैतिकता। अब आखिर ये नैतिकता शब्द है क्या? तो ऐसा गुण जिसमें सही और गलत की पहचान होती है। देखो भाई, नैतिकता मतलब क्या सही है क्या गलत है, मैं कौन सा बूता ला करिहा तो वो सही है, का चोरी करना सही काम है, है ना भाई, कोई ला मारना पीटना का सही काम है। तो जब सही और गलत की जहां हम पहचान करते हैं, वहां पर नैतिकता की शुरुआत होती है। बच्चा अपने सामाजिक परिवेश से ही इन गुणों को सीखते हैं। एक छोटा सा शिशु है, जब वो समाज में उठना बैठना शुरू करता है, अपने मित्रों के साथ खेलना शुरू करता है, तब वहाँ से उसके जो स्टेजेस है, नैतिक अनैतिक जो गुण है, वो सीखना शुरू करता है। अपने दोस्तों के साथ खेलेगा, उसके सामान को चुरा लिया या उसका गुमा हुआ सामान को वापस लौटाने गया, ये दो चीज़ें आप देखने को मिलेंगी। हमेशा इस चीज़ को याद रखना साथियों। आप देखेंगे छोटे-छोटे बालक हैं, जब उनकी संगति अच्छे बालक से होंगी तो उनमें अच्छे गुण विकसित होंगे। मैं स्पेसिफिक मैं आ, नाम तो नहीं लूँगा, मेरे एक रिलेटिव है पास में, आ, मतलब वो खेलने जाती है, ठीक है, तो जिस छोटे-छोटे बच्चे के साथ वो खेलती है ना, वो मतलब हर छोटी-छोटी बातों पर अपशब्द का प्रयोग करते हैं। अब उन पर उसका प्रभाव आ गया, वो भी घर में अपशब्द प्रयोग करने लगा। तो अब उनके घर वाले उसको जैसे ही वो अपशब्द बोलने लगती है तो चट से उसके गाल पर तमाचा देती है ताकि वो सुधरे। तो देखो संगति का यहाँ भाई परिवेश से ही वो चीज़ सीख रहा है, है ना। तो ये है नैतिकता, ठीक है। चलो अब नैतिकता को तो हमने समझ लिया, सही गलत की पहचान ही नैतिकता है। अब हम समझें आखिर ये जो नैतिक दुविधा है कब आती है, नैतिक दुविधा आखिर कब आती है साथ, अर्थात क्या सही है क्या गलत है, इनकी पहचान करने में हम कौन से जगह में अकबका जाते हैं, समझ रहे हो ना भाई बात को। <laughs> अकबका जाते, कौन सही है कौन गलत है। हमारे साथ आप मन के भी साथ, चाहे छोटे लड़का रहे या बड़का सियान क्यों ना रहे, हर कोई के साथ में ये स्थिति आथे जेमा आप मन ला सोच समझ के फैसला लेना पड़थे कि वास्तव में कौन ह सही हो सकथे। तो यही दुविधा है जिसे हम कोहलवर्ग के दृष्टि से नैतिक दुविधा कहते हैं, ठीक है। तो देखो सही और गलत के बारे में निर्णय लेने के रूप में अक्षम, अक्षम मतलब सही और गलत का निर्णय ना लेने पाना, ना ले पाना, अर्थात निर्णय ना ले सकने की स्थिति, ठीक है। अर्थात हम ऐसी स्थिति में आके बीच में और रुक जाते हैं जहाँ पर हमको दुविधा होने लगती है कि क्या सही है क्या गलत है, अर्थात हम निर्णय लेने में अक्षम हो जाते हैं। तो यही हमारा क्या कहता कहलाता है, नैतिक दुविधा कहलाता है, ठीक है साथियों। अब उसके बाद एक और महत्वपूर्ण शब्द आता है, वो है नैतिक तर्कणा। अब तर्कणा मतलब समझ गए। देखो सबसे पहले हमने देखा नैतिकता में सही गलत की पहचान, दूसरा में देखा नैतिक दुविधा में क्या सही है क्या गलत है वो क्लियर कर पाने में अक्षम। अब तीसरा है नैतिक तर्क। अब यहाँ आपके पास, आप जब ऐसी स्थिति में खड़े हैं कि आप सोचने लग रहे हैं कि क्या सही है क्या गलत, तो आप तर्क करने लगते हो, करते हो ना भाई। आप सोचना मतलब वो ही तर्क करना है। आप सोच रहे हो कि ये कौन सा काम नैतिक है या कौन सा काम अनैतिक है, वो आपके अंत-, अंतरात्मा बोलती है। आप अक्सर देखना, कहीं आप जाए रहोगे ना, कुछ गलत काम जब आप करोगे ना, उसके पहले आपके अंतर आत्मा से एक आवाज़ आती है। मेरी तो आती है भाई, मैं सही बोलता हूँ। अगर मैं कुछ गलत करने की कोशिश करूँ ना, तो मेरे को दिल से आवाज़ आती है कि ऐसे आवाज़ आती है, चूँकि मैं हमेशा से ही, अ, धार्मिक प्रवृत्ति का रहा हूँ और शुरू से दिल से आवाज़ आती है साथियों कि अगर मैं कुछ गलत कर रहा हूँ तो मन में सोचता हूँ कि कहीं न कहीं इस धरती पर, आकाश पताल, कहीं न कहीं कोई ऐसी दिव्य आत्मा तो होगा जो मेरे घर गलती का जो इस हिसाब है उसके पास है, हर एक गलती का। तो क्यों मैं ऐसा करूं कि कोई मेरी गलती देखे या मुझे गलत कहे। मैं हमेशा मेरे दिल से, अंतरात्मा से ही आवाज़ आती है। तो यही नैतिक तर्क, जब आप तर्क करते हो ना, क्या सही है क्या गलत है, तब वो क्या है, देखो सही और गलत के बारे में निर्णय लेने में शामिल प्रक्रिया। अर्थात आप जब तर्क वितर्क करते हो ना कि क्या सही है क्या गलत है, वही नैतिक तर्कड़ा है। और तर्क करके आप एक चीज को चुनते हो, चाहे आप सही को चुनो या गलत को चुनो, लेकिन आप जहाँ तर्क होता है वहाँ चयन भी होता है, ठीक है। तो सही और गलत में से किसी एक को चुनना, जैसे हिंज ने चोरी को चुना, मैं इस पर तो ज़्यादा भी चर्चा नहीं करूँगा, कभी इस पर लंबा स्टोरी चलाएंगे एक दिन हिंज की, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं सीधे कोहलबर्ग के नैतिकता के सिद्धांत पर। तो कोहलबर्ग ने नैतिकता के जो है तीन स्टेजेस बताए हैं साथियों। कोहलबर्ग ने नैतिकता के तीन स्तर, तीन स्तर की उन्होंने चर्चा किया है। अब ये कौन-कौन से स्तर है, तो बिल्कुल हम एक-एक करके नैतिकता के स्तर पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो आता है वो है फर्स्ट ऑफ ऑल, आप देख पाएंगे स्क्रीन पर, ये पहला स्तर है हमारा प्राक रूढ़िगत नैतिकता स्तर। तो देखो अब ये प्राक रूढ़िगत अर्थात रूढ़िगत से पहले है ना, प्राक मतलब पूर्व या पहले होता है। पहले इस बात को आप याद रखो, प्राक मतलब होता है पूर्व या पहले, ठीक है। तो चलो अब इसको हम समझें परिभाषा को, होता क्या है उसको। तो देखो <coughs> इसकी जो उम्र है प्राक रूढ़िगत नैतिकता की चार से दस वर्ष होती है। इस अवस्था में बच्चों को सही गलत के बारे में पता नहीं होता। जो चार वर्ष से दस वर्ष के बालक है साथियों, उस बालक को क्या सही है क्या गलत है इनकी जानकारी नहीं होता। इस अवस्था में नैतिक तर्कड़ा दूसरे लोगों के मानकों के अनुसार, अब, अब जब उसको क्या सही है क्या गलत है एक चार पाँच वर्ष का बालक को पता नहीं है, वो कहाँ से नैतिक तर्क कर पाएगा? आप खुद सोचो, क्या वो स्वयं से निर्णय ले पाएगा कि ये सही है और ये गलत है? नहीं ना। तो वे स्वयं से निर्णय लेने में भी अक्षम हो जाएंगे। ठीक है, सही और गलत की जो पहचान है वो नहीं कर पाएगा। और वो ऐसी स्थिति में करेगा क्या, तो अपने से जो बड़े निर्णय लिए रहेंगे, ठीक है, उन्हीं के मानकों को वो अपनाते हैं। कब? तो चार से दस वर्ष के बालक। ठीक है साथियों, चलिए अब देखो इसमें ये जो चार से दस वर्ष के बालक है या नैतिकता के जो प्राक रूढ़िगत स्तर है, अब इसको दो भागों में बांटा गया है। अब क्या क्या दो भाग है, तो इसमें एक तो आएगा आपका दंड एवं सजा और दूसरा आता है साधनात्मक सापेक्षता तथा उन्मुक्तता। अब चलिए हम इन दो चीजों पर विस्तार करें। देखो, दंड एवं सजा आज्ञा पालन क्या है, तो इसमें बच्चे की नैतिकता सजा और आज्ञा पालन पर आधारित होती है। जब हिंज ने चोरी की तो बच्चों ने सोचा कि अगर मैं भी चोरी करूंगा तो मुझे भी सजा मिलेगी। देखो, अब यहाँ दंड और आज्ञा पालन की जब बात होती है तो है ना भाई, बच्चा क्या करता है, मान लो बच्चा कुछ, जैसे आप एक चीज आप देखेंगे अक्सर विद्यालय में, जैसे मान लो कोई, अ, बच्चा है, ठीक है, वो अपना होमवर्क करके नहीं लाया, अब गुरुजी द्वारा उसको क्या है, मार पड़ती है, है ना भाई। तब अन्य जो बच्चे हैं वो उस काम को नहीं करेंगे, अर्थात वो अगले दिन होमवर्क करके लाएंगे, क्योंकि उनको पता है अगर मैं होमवर्क नहीं करूंगा तो मुझे सजा मिलेगी, जैसा कि उस लड़के को मिला, ठीक वैसे ही है। ठीक है, अगर मैं गलत करूंगा तो मुझे सजा मिलेगी, है ना, और अगर मैं अच्छा करूंगा तो मुझे शाबाशी मिलेगी। तो ये है दंड एवं आज्ञा पालन उन्मुक्तता। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए दूसरा आता है इसमें साधनात्मक सापेक्षता तथा उन्मुक्तता। अब यहाँ साधन सापेक्ष क्या है, तो इस अवस्था को जैसे के तैसा नाम भी हम दे सकते हैं, है ना भाई, क्योंकि इसमें जो व्यवहार उसके साथ करता है वही व्यवहार वो दूसरे के, अर्थात देखो अक्सर आप देखेंगे, एक छोटे से बालक की मैं ही बात कर रहा हूँ भाई, हम सिद्धांत बालकों को लेकर पढ़ रहे हैं तो हम उदाहरण भी बालकों से देंगे, है ना। अक्सर आप देखेंगे ना, जब दो बालक आपस में लड़ते हैं तो एक अगर बालक दूसरे को मार दिया झापड़ से, थप्पड़ से मारा उसको ना, तो दूसरा बालक भी उसको थप्पड़ से मारेगा। जैसे को तैसा ही जवाब दिया जाता है, ठीक है। ये है साधनात्मक सापेक्षता तथा उन्मुक्तता, ठीक है। तो ये तो रहा पहला। अब दूसरा आता है इसमें साथियों रूढ़िगत। हमने अभी देखा प्राक रूढ़िगत, अर्थात रूढ़िगत के पहले। अब रूढ़िगत में, तो अब रूढ़िगत क्या है, देखो रूढ़िगत नैतिकता का स्तर, इसकी जो उम्र है दस वर्ष से तेरह वर्ष होती है, ठीक है। तो इस अवस्था में बच्चा दूसरों के मानकों को अपने अंदर समावेशित कर लेता है तथा उसी के अकॉर्डिंग सही एवं गलत का निर्णय करता है। अब देखो रूढ़िगत अर्थात रूढ़िवादी, आप सुने हो ना रूढ़िवादी अर्थात जो पुराने रीति रिवाज है उस पर चलना ही रूढ़िवादी परंपरा है, यही है ना, सब साथी जानते होंगे। तो देखो इसमें होता क्या है, जो बालक है इस अवस्था में, जैसे माता पिता ने कोई नियम तय कर दिया कि बेटा ये काम सही होता है, ये काम गलत होता है, भले ही वो गलत क्यों ना हो, लेकिन माता पिता ने उसको बोला कि वो सही है, मतलब वो सही है। अब बालक क्या करेगा, वो उन्हीं के जो बनाए हुए मानक है, बनाए हुए निर्णय है, नियम है, उन्हीं के नियम को वो क्या करेगा, अपने अंदर समावेशित कर लेगा और उसी के अकॉर्डिंग वो सही और गलत का निर्णय लेता है, है ना भाई। तो ये रूढ़िगत है, अर्थात रूढ़िवादी जो नियम, अर्थात रूढ़िवादी अर्थात जो पहले से बने नियम है, है ना, उस पर फॉलो करना, उसको फॉलो करना। तो पहले से जो नियम बन गया है उसको फॉलो। अब देखो अगर मान लो घर में दो कहना चाहिए, आप देखेंगे साथियों मोहल्ले में अगल बगल के घर वाले में जब झगड़ा होता है ना, भले ही गलती हमारी, गलती हमारी हो, लेकिन हम बच्चों को बताते हैं कि वो गलत है, उसके साथ नहीं देना, उनके घर वालों से बात नहीं करना, उनके बच्चों से बात नहीं करना, हम बोल देते हैं। जबकि ये खुद हम गलत कर, हमने उस पर नियम थोप दिया बच्चों पर। अब क्या है, वो बच्चे उस नियम को धारण कर लिए हैं, है ना। तो यही रूढ़िगत नैतिकता का स्तर है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। कमेंट जरूर किया करें साथियों, जितने भी साथी जुड़े रहते हैं हमारे क्लासेस में, प्लीज़ वो कमेंट ज़रूर करें कि कैसा लगता है क्लासेस, ताकि हमको भी पॉजिटिव एनर्जी प्रदान हो, ठीक है। अब देखो ये जो रूढ़िगत नैतिकता का स्तर है, इसमें भी दो आते हैं, क्या क्या आएंगे ये भी देख लो। एक तो आता है अच्छा लड़का अच्छी लड़की। अब देखो यहाँ अच्छा लड़का अच्छी लड़की कैसे बनेंगे, तो भाई जो रूढ़िवादी नियम अर्थात जो पहले से नियम अपने से बड़े समूह द्वारा, अपने माता-पिता द्वारा बना दिया गया है, अब बालक क्या है, उसी नियम को अपनाया हुआ है, उसी नियम पर बालक चल रहा है, तो वो अच्छा लड़का बन गया, अच्छी लड़की बन गई, है ना भाई। लेकिन <clears throat> यहाँ पर अब मान लो वे माता-पिता के बनाए हुए नियम का विरोध कर रहे हैं, तो क्या वो अच्छा लड़का है? नहीं। क्या वो अच्छी लड़की है? नहीं। तो ये तय होती है अच्छा लड़का और अच्छी लड़की का, ठीक है ना। ये माता-पिता तय करेंगे भाई। आप देखेंगे यही चीज़ें होती है। वास्तव में कोहलबर्ग ने इतने बेस्ट तरीके से इस सिद्धांत को बनाया है ना, आप देखेंगे हर एक चीज़ आपके परिवेश में घटित होता है, आपके साथ, आपके अपनों के साथ, अपने बेटे बेटियों के साथ, हर पीढ़ी में यही चीज़ें घटित होती है। इसमें दूसरा आता है कानून एवं व्यवस्था उन्मुक्ता। अब ये कानून व्यवस्था उन्मुक्ता क्या है, इसको भी आप देख लो। तो इसमें बच्चा कानून एवं सामाजिक व्यवस्था में बनाए रखने की भावना विकसित करता है, क्योंकि उनके पापा का एक्सीडेंट हो गया था जो रेड लाइट को पार कर रहा था। अब देखो, अब इस स्टेज की बात मैं बात बता रहा हूँ, कानून एवं व्यवस्था। अब देखो <coughs> बच्चा सोचता है तो कानून नियम जो शासन द्वारा बनाया गया है, क्यों ना मैं उसको पालन करूं, है ना भाई, क्यों ना मैं उस पर चलूं। इसको हिंज से बताया गया है, हिंज की स्टोरी से भी है। तो अब देखो, मान लो चूंकि जब आप किसी शहर से होकर गुजरते हैं, शहर के चौक चौराहों से होकर गुजरते हैं साथियों, तो वहाँ पर आपको रेड लाइट मिलता है, है ना। अब रेड लाइट है, वहाँ आपको रुकना है, ग्रीन होता है तभी आपको वहाँ से गुजरना है। लेकिन आपके किसी परिजन की तबीयत खराब है, रेड लाइट है तब भी आपको गुजरना पड़ेगा, क्योंकि कंडीशन क्रिटिकल है। ऐसी स्थिति में आपका एक ही उद्देश्य होता है, सही समय में हॉस्पिटल पहुंचना, है ना भाई। तो यही है। देखो, अब सही समय में अगर वो हॉस्पिटल पहुंचा तो उनकी तबीयत बच जाएगी, उनका अच्छे से इलाज हो पाएगा, है ना। तो ये है जो कानून व्यवस्था के संबंध की जब बात की जाती है, ठीक है। अर्थात साथियों इसमें क्या होता है देखो, लेकिन यहाँ पर कानून व्यवस्था बनाए रखने की बात होती है, लेकिन ऐसा नहीं करते। अभी जो मैंने एग्जाम्पल दिया ऐसा नहीं करते बालक, ये उत्तर रूढ़िगत में आएगा। ये जो मैंने अभी कहा वो बहुत ज़्यादा ऊपर का चिंतन है, इस स्टेजेस में आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इस स्थिति में होगा क्या, अब लड़का सोच रहा है या लड़की सोच रही है कि मैं इस ल-, रेड लाइट को पार करूंगा तो मुझे सज़ा मिलेगी, ट्रैफिक पुलिस मेरे, मेरे को पकड़ लेंगे। अब वो नहीं पार करेगा, है ना भाई। वो कानून व्यवस्था को समझ रहा है, वो नियमों को समझ रहा है, तो कानून व्यवस्था संबंधी जो उन्मुखता है ये आ जाएगा, ठीक है, नियमों को फॉलो करना। अब इसमें तीसरा आता है साथियों उत्तर रूढ़िगत नैतिकता। अब ये, ये रूढ़िगत जो बातें हैं उनसे ऊपर उठ करके बात करना, ठीक है। ये रूढ़िवादी हमारे समाज में जो नियम चल रहे हैं उस नियम से ऊपर उठ करके जो सोच रखना है वो रूढ़िवादी। और ये स्टेजेस जो है तेरह वर्ष से ऊपर होती है। देखो इसमें जो बालक है ना वो खुद निर्णय लेते हैं, ना तो बड़े के बनाए हुए रूढ़िवादी नियमों का फॉलो किया जाता है। वो खुद नियम लेंगे, वो खुद नियम बनाएंगे, वो कैसे करेगा क्या करेगा वो स्वयं के बनाए हुए मानक के आधार पर होते हैं, है ना। वो ये सोचता है कि मेरे नियम ही मेरे लिए सही है, वो ये नहीं सोचता कि समाज के अनुसार चलो, है ना भाई। तो ये दो प्रकार के होंगे उत्तर रूढ़िगत जो नैतिकता है, एक तो सामाजिक अनुबंध और सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। तो हम इन दोनों पर बात करें तो सामाजिक अनुबंध उन्मुखता क्या है साथियों। देखिए इसमें किशोर यह मानते हैं कि नियम भले ही लोगों के लिए है, है ना। इसमें जो युवा है, जो किशोर है, वो भले ही ये मानते हैं कि नियम हमारे लिए ही है, लेकिन यदि उस नियम से किसी का नुकसान हो रहा हो तो उसे तोड़ देना ही उचित है। मैंने रेड लाइट का उदाहरण दिया, जब भाई रेड लाइट को आप नियम को तोड़ के पार कर जाओगे तो आपके किसी परिजन की जान अगर बच जाती है तो उसको पार करना ही उचित है, है ना। ये सोच ऊपर आ गया कि नहीं आया? अब पिछले इसके पहले हमने देखा तो उसमें बालक क्या किया, रेड लाइट है वहां रुक गया, जब हरा हुआ तब निकला। लेकिन इस अवस्था में उत्तर रूढ़िगत में बालक सिर्फ यही सोचता है कि यदि इस काम को करने से लोगों का भला हो रहा है तो वो काम गलत नहीं है, है ना, ऐसा सोचते हैं। अर्थात वो और उनका उत्तर रूढ़िगत सोच आ जाता है। ठीक है साथियों, तो ये सामाजिक अनुबंध उन्मुखता है। और इसमें दूसरा आता है सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत उन्मुखता। इसमें किशोर दूसरों के विचारों से नहीं बल्कि अपने खुद के मानकों के अनुसार व्यवहार करता है। इसमें किशोर दूसरों के फायदों के लिए अपनी जान पर भी खेल जाते हैं। देखो अब ये इसमें नियम स्वयं बनाएंगे ना, और इसमें दोस्ती मित्रता काफ़ी देखने को मिलते हैं युवावस्था में। दूसरे के लिए हद से गुजर जाते हैं, दोस्तों के लिए दोस्ती यारी में बहुत ज़्यादा अपने मतलब जान जोखिम में डालकर भी मतलब एकदम दोस्ती निभाते हैं। कुछ भी दोस्ती हो भाई, मैं अब ज़्यादा क्लियर क्या बताऊं आप सभी को, है ना। तो ये जो है आपको देखने को मतलब बड़े से बड़े नियम, बड़े से बड़े कानून, उनको भी ये तोड़ जाते हैं गुजरने के लिए इस स्थिति से। ये है उत्तर रूढ़िगत के अंतर्गत आपका सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत की उन्मुक्तता। तो साथियों, आपका हम कोहलबर्ग के बारे में बिल्कुल उनके नैतिकता के स्तर को बताया, नैतिक सिद्धांत को अच्छे से हमने समझने का प्रयास किया। मुझे लग रहा है कि आपका कमेंट उतना ज़्यादा नहीं आया, वास्तव में क्या आपको समझ में नहीं आया? तो प्लीज़ आप इस बार कमेंट कीजिए, बताइए कि क्या चीज़ें छूटता है, क्या चीज़ें समझ में नहीं आया, क्योंकि हम बहुत ही सहज सरल तरीके से आप तक साझा करने का प्रयास करते हैं साथियों, ताकि आपको बेहतर तरीके से ये चीज़ें समझ में आ जाए। चलिए आज की सेशन हम यही समाप्त करेंगे। कल की सेशन में फिर से चर्चा होगी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए साथियों, जय हिंद।